नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihari news और मैं हूं यति आपके साथ। बिहार में नगर निकाय चुनाव को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। आपको बता दें कि पिछले महीने 4 अक्टूबर को पटना हाईकोर्ट के आदेश के बाद बिहार में नगर निकाय चुनाव को रोक दिया गया था। पटना हाईकोर्ट ने कहा था कि बिहार सरकार ने निकाय चुनाव में पिछड़ों को आरक्षण के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले का पालन नहीं किया है। कोर्ट ने पिछड़ों के लिए आरक्षित सीटों को सम्मान सीट करार देते हुए चुनाव करने को कहा था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, जिसके बाद सरकार ने पूरी चुनावी प्रक्रिया को रद्द कर दिया था। वहीं एक बार फिर से बिहार सरकार हाईकोर्ट पहुंची, जहां उन्होंने अपना पक्ष रखा। साथ ही उन्होंने कहा कि इस बार कोर्ट के फैसले को वो मानेंगे। वहीं आपको बता दें कि इस बार नए नियम के अंतराल बिहार में नगर निकाय चुनाव में पिछड़ों को आरक्षण देने का रिसर्च कराया जाएगा। बिहार के अति पिछड़ा वर्ग को इसका जिम्मा सौंपा गया है और सरकार ने कहा है कि इस आयोग की रिपोर्ट के आधार पर चुनाव में पिछड़ों के लिए आरक्षण तय किया जाएगा। इसे पटना हाईकोर्ट ने मंजूरी दे दी थी। वहीं दूसरी तरफ हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जेके महेश्वरी के बेंच ने इस मामले पर सुनवाई की थी। दरअसल याचिका दायर करने वाले सुनील कुमार की ओर बहस करने वाली वरीय अधिवक्ता मीनाक्षी अरोरा ने कहा कि बिहार सरकार ने निकाय चुनाव में पिछड़ों को आरक्षण के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले का पालन नहीं किया है। अति पिछड़ा वर्ग आयोग के आरक्षण के लिए रिपोर्ट तैयार करवाना सही नहीं है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट के इस बेंच ने बिहार राज्य अति पिछड़ा वर्ग आयोग को एक डेडिकेटेड कमीशन नहीं माना जा सकता, ऐसा कहा था। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर पक्ष रखने के लिए बिहार सरकार और राज्य निर्वाचन आयोग को नोटिस जारी करने का निर्देश दिया था, जिसके अंतराल उन्हें चार हफ्ते के अंदर अपना पक्ष रखना था। आप वहीं आपको बता दें कि राज्य सरकार ने अति पिछड़ा आयोग के लिए डेडिकेटेड कमीशन बनाया था। हाईकोर्ट के आदेश के बाद तुरंत कमेटी का गठन हुआ था, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी थी। पिछले कोर्ट के आदेश के बाद 18 अक्टूबर को राज्य की सरकार ने आयोग के लिए कमीशन का गठन किया था, जहां रिपोर्ट सौंपने के बाद चुनाव कराने जाने की उम्मीद थी। वहीं नगर पालिका चुनाव के लिए बनाई गई अति पिछड़ा वर्ग की रिपोर्ट को सरकार को सौंप दिया गया है। उस रिपोर्ट को राज्य निर्वाचन आयोग को दे दिया गया है, जिसके बाद राज्य निर्वाचन आयोग ने नगर निकाय चुनाव की घोषणा कर दी है। नगर निकाय चुनाव का प्रथम चरण 18 अक्टूबर को होगा, जिसमें मतदान होगा और जबकि मतगणना की तिथि 20 दिसंबर को होगी। वहीं दूसरे चरण में 28 दिसंबर को मतदान होगा और जिसकी मतगणना 30 दिसंबर को होगी। वहीं आपको बता दें कि अब सभी अधिकारियों को चुनाव की तैयारी में लग जाने का निर्देश दे दिया गया है। साथ ही सरकार ने जिन जगहों पे पहले चरण में नगर निकाय चुनाव कराए जाने का निर्देश दिया है, उनमें मसौढ़ी, बाढ़, खगौल, मोकामा, फुलवारी शरीफ, फतुआ, दानापुर, बख्तियारपुर, बीटा, बक्सर, पीरो, भभुआ, नोखा, डेहरी, डालमिया नगर, हिलसा, शेरघाटी, टिकरी, बोधगया, नवादा, वारसलीगंज, औरंगाबाद, जहानाबाद, अरवल, बरौली, गोपालगंज, मीरगंज, साहेबगंज, हाजीपुर, लालगंज, वहीं महुआ, रक्सौल, चकिया, बगहा, नरकटियागंज, रामनगर, बरौनी, जनकपुर शामिल हैं। वहीं दूसरी चरण में जहां मतदान होगा उसमें पटना, आरा, सासाराम, बिहार शरीफ, गया, मुजफ्फरपुर, मोतिहारी, छपरा, सीतामढ़ी, बेतिया, दरभंगा, समस्तीपुर, पूर्णिया, कटिहार, मुंगेर, बेगूसराय और भागलपुर शामिल हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Bihari news. धन्यवाद।